अब मैं दूसरे मरहले पे आऊंगा दूसरे फेस पे आऊंगा पर एक यहां जब मैं कुछ लोगों से बात करता हूं कुछ फोज की अफसर है कुछ पॉलिटिक्स में कुछ डिप्लोमेट्स है तो उनका उनको बहुत गबरायव है आर्जू जी कहते है भाई ये तूफान से पहले की खामोशी तो नहीं है क्योंकि भाई ये मतलब ये पाकिस्तान अचानक सीज़ फायर करना है तो अगर आप सीज़ फायर शोड़े तो आतंगवादी इंफिल्क्रेट कैसे करोंगे दूसरी बात अब अगला यहां तो लोग ये भी कह रहे है भाई तया रही है अगल क्या आतंगवादी हमला होने वाला है और कहा गया है कि दोने तरफ से फारिंग नहीं होगी ऐसा पहले भी हो चुका है लेकिन अभी दुमारा से इस चीज़ को कहा गया है तो बहुत अच्छी बात है और मैं तो इस चीज़ को बड़ा वेलकम करती हूं लेकिन आप क्या समझते हैं कि अगर हम कंपेर करें इंडियन गर्मेंट्स को जो अभी है या जो पहले थी कॉंगरेस की या पाकिस्तान में जो गर्मेंट अभी है या जो पहले गर्मेंट्स थी कि इन में से आप किसको समझते हैं कि कौन सी गर्मेंट्स ऐसी हैं जिनों ने इस चीज़ को लेके आगे बढ़ी के सीज़ फार होना चाहि तो उनके लिए एक अच्छा अच्छी खबर है कि इस तरह की फायरिंग नहीं होगी लेकिन आप क्या समझते हैं कि कौन सी गर्मेंट्स ने बेतर काम किया या काम करने की कोशिश की सबसे पहले तो मैं आपको यह बोलूगा आपने बहुत बेहतरी सवाल पूछा और यह सवाल बहुत कंप्लिकेटेड है कारण क्या कि जो सीजफायर एग्रिमेंट हुआ था दो हजार तीन से दो हजार शीट थे तो वाजपाई जी थे और यहां उश्रफ साम थे तो दो हजार है कि सीजफायर वाइलेशन जो है जो लोकल कमांडर्स के हाथ में होता है यह गोर्मेंट के हाथ में नहीं होता क्योंकि अगर गोली चलेगी तो उनको जवाब देना पड़ता है अब आप तो यह जानते है अभी जो प्रैमेरी बिफोर भी गो इंटो डेटेल्स पैमेरली स सब्सक्राइब करते हैं अगर इससे यह बसती है अब जो अब दूसरे महराले पर आऊंगा दूसरे फेस पर आऊंगा पर एक यहां जब मैं कुछ लोगों से बात करता हूं कुछ फोज की अफसरे बात करता है सब्सक्राइब करते हैं तो अगला यहां तो लोग यह भी कह रहे हैं तैया रही है अगला की आतंगवादी हमला होने वाला है दो तीन चीज़े इसमें खुल के आरी पहली चीज़ लोग कुछ अब लिए जो पाकिस्टान की फाइनांशल पॉजिशन है अभी उसमें या तो आब मतले पैटरोल खरी दे दूर चीनी खरी दे दोनों की परिस्टी पाकिस्तान के पास इतने हैं ने कि ये करें अगर यह करता है तो आप लोगों के इंट्रेस्स को बेसिक नीट्स को दरके नहर करते हो यह कर रहे हो भाई मैं करो बंब गोल है खरीद रहे हैं सच्छा वैक्सीन थरी लुट वैक्सीन तो ज़रा ज़रूर ही ना बंब बंद मों पहली बात दूसरी बात यहां एक फॉट प्रोसेस यह भी आर्ज हो जी कि इतनी बड़ी आर्मी चाइना की थी इतना बड़ा अगर दस महीने बाद चाइना कुछ नहीं कर पा रहा है तो भाई पाकिस्तान कहां से कुछ कर लेगा आप ऐसे चार जंगे लड़के हार चुके हो आपने तीस साल प्रोक्सी वांचर आया कुछ नहीं मिला आतंगवादियों को बेज रहे हुने दो तीन तीन अब देखे व आप तो आपको क्या मिलेगा एक यह मॉडल है तीसरा मॉडल जो हमारे यह एक एक एपरेंट्शन है वह यह है कि भाई यह कहीं वहाँ चाइना पीछे चला गया यहां पाकिस्तान पीछे चला गया कि कुछ बड़े अच्छा सोच रहे हैं तो अच्छा सोच रहे हैं और ऐसा भी यह जो है यहां पर फॉट्ट प्रोसेस है कि दोनों पीछे चलेगे आप एक आगडा दूगा आपके आसकर्टू एर बेस पे 40-50 शैनी जैट्स हैं क्या वहां है या गया मुझे नहीं पता यह मुझे मैं पाकिस्तान ने बॉर्डर के आस्पा जमावड़ा नहीं लगाया आर्मी का कंसेंट्रेशन नहीं हुआ है यह खुद नर्वाने सहाब कहते हैं पर साइट में एक और बड़ा घंबीर आगडा मेरे पास जिसको मैं जिसको मैं समझ नहीं पा रहा हूं पिछने साल मनलब मैं 20 की बात निकर नहीं उसके पहले साल करीब जब चाइना अर्जू जी चार हजार चेसो पैंताली सीजफायर वाइलेशन वे पाकिस्तान विच इस आलमोस्टेंट टू एलेवन टाइमस यह क्यों हुआ इस पे क्यों किया गया अब चाइना हट रहा है अब देखिए जब चाइना लेसी पे था तो पाकिस्तान की दूर और आइकन से फाइवनडर्ड वन थाउजन परसेंट मोर मलब परसेंटेज हैं गुणा में देखें जैसे इसको देखना चाहें कहां पहले पांसो पचास थी तीन साल ऐसे के कोई नहीं था फिर उससे पुराना साल उननीस की बात करें पांसो साड़े पांसो अब इस दस मह किसी थर्ड कंट्री में बात नहीं हुए थी कुछ आटकले यह भी है अब यह कंप्लेक्स इसको अगर मैं आइसुलेशन में देखू प्रेजिदेंस में देखू हाँ यह संभा है अच्छी बात है होनी चाहिए आइपका समर्दन करता हूं बट अब मैं इसको चैना के साथ मिला के देखू तो एक दूसरा थाट प्रोसेस आता है तो अब यह और हमें यह भी पता कि आपकी हुकूमत की आर्मी पे तो चलती नहीं आर्मी वाले वही करेंगे जो उनके मन में होगा अब याजी साब कुछ भी बोलते रहें वह तो बोलते रह जाएंगे भाई उनको त करना है अब आर्मी का कमर्शिल इंट्रेस्स कहा है अब देखें फोजी आपका 10 पर संटी डीडीप कंट्रोल करती है यह कोई छुपई बात है नहीं में तो वहीं करा भी पॉब्लिक डोमेन में बात है तो अब इन सब चुरिजों को देखा जिए अचानक क्या होगी है अगर तीस साल से अप्लिकेबल है 4,645 से इसपार वाइलेशन क्यों हो है यह मुझे समझ नहीं रहा चाइना पीछे जाता अब आप पीछे जाते हैं मैं यही इश्वर से प्रातना करूंगा मन्शाक्षी हो इस रहे ट्रैंकॉलिटी रहे बट मैडम ओनेस्ली स्पीकिंग इंडियन और ऐस पुल्टिकल एलिक्टर कमेंटेटर मेरा डाउट इस पर है मैं तो यह कहता हूं पिक्चर इतनी क्लियर नहीं है यह मैंना मुझे जो क्लाइमेक्स से पहले एकदम प्लॉट नीचे आता ना एकदम क्लाइमेक्स आता हो तो वह वाली बात नहीं हो सकती है न दूसरा जो आप वाइलेशन की बात कर रहे हैं तो वो तो दोनों तरफ से हुई है ना सिर्फ पाकिस्तान की तरफ से नहीं है दोनों तरफ से एक ऐसा नहीं हो सकता कि सिर्फ पाकिस्तान करता जा रहा है करता जा रहा है आप लोग बैठे वे और देख रहे हैं ऐसा नहीं ह पीछे गया है वो भी इतने टाइम के बार तो आप लोगों के साथ कोई ना कोई बात कोई होगी यह दूसरे इस तरह की चीज़ें जो चलती है वो तो आपको खुद पता है कि जो बैकडोर डिपलोमेसी कहलाती है और इस तरह से तो वो तो बात चीछ चल रही होती है और ये इस वक्त ये भी सुनने में आ रहा है कि मोदी जी पहले ही दस चीजों में फ़से में कहीं फार्मर प्रोटेस्ट है कहीं कुछ अभी बेंगॉल का अभी वो जो चल रहा है आपका इलेक्शन उसमें भी खास अच्छी नियूज नहीं है मोदी सरकार के लिए तो हो सकता है कि चार हैं कि चलो इदर से तो सकून करूं फिर ताके पहले कंट्री में अंदर क्या हो रहा है वोट सेट कर लिया जा और सेम यही चीज इमरान खांग साथ है कि कभी वो अपोजिशन उनके लिए खड़ी हो जाती है कभी सैनिट का इलेक्शन उनको प्रॉब्लम कर रहा है तो कि आजो जी पीस इस वेलकम पीस होनी चाहिए रहनी चाहिए बट मैं यह नहीं मानता कि जो इंडिया की जो एक्स्टरल अफेस मिनिस्ट्री है और हो मिनिस्ट्री से और लेती है ऐसा कुछ नहीं है वो यह सब अपनी जगा में जो जो भी अंदर के मसले है या जो भी कुछ है यह दोनों यह सब आपसे बात जरूर करते हैं और अपनी यह लास्ट है इस समय आज की दिन तवहीं जो यह पीछे कोन गया पहली बात दूसरी बात अगर पाकिस्तान हमारे पर अटाक करेगा फारिक करेगा हमें जवाब देना पड़ेगा बट सबसे इंपोर्टन चीज हो दी सीस वाइर को अगर आप इसको स्टैडी करें वो स्टार्ट इड इस चार अजार शेस्टो पैंतालिस का आगणा है वेर पाकिस्तान है रोकुल इस इस बात नाश्टान चंद सहलाव देखें हजारों लोग करोना के होतोए रैलियो में आ रहे हैं अगर आप देखें जो बंगाल में जो परिस्तिती बन रही है ममतादीजी जो है हमारी ममतादीदी वो कभी गब्राई हुई है दरजल आप तो आरजु जी आप खुद मीडिया वाले आप तो आप देखें कितने लोग उनकी मिटिंगों में आ रहें कितने अमिच शाजी वहां बैढ़ है तो जो बहां जिब लास्ट इम एलेक्शन हुआ था हमारा एक साल पहले तो ममतादीदी ने कहा था कुछ बंगाली मुझे आती नहीं उन्हें कहा था शुन्य मतलब शुन्य का म पारें तो अब वहां जो आपको दिख रहा है वह मंता थी कि गवराहत दिख रही है मोधी जी कोई गवराएवे नहीं है और वैसे कि मोधी जी तो सेंटर में बैठें है एक्टी परसें स्टेटों में बीजेपी की गवर्मेंट है दो-चार स्टेटें हो चीव मुझे लग कुछ आपकोर्स कंट्री में अगर सब कुछ पीसफुली ना चल रहा हो तो प्राइम मिनिस्टर विल्कुल थोड़ी बहुत घबरहाट होनी चाहिए मोधी जी को लेकिन जो हम L.O.C. की बात कर रहे थे वाइलेशन की तो वो तो अगर हम मेरे और आपकी जगा हम तो सिविल करता है और आप लोग सिर्फ पलट के जवाब दे रहे होते हैं ऐसा कुछ नहीं है मेरे ख्याल से अधर से भी कुछ ना कुछ होता ही है एक ही तरह के लोग रहते हैं सार एक ही तरह की सोच है की तरह को पैटे-पैटे के चलो थोड़ी सी फारिंग कर लेता है तो लेकिन यह कि जिसको लेके आगे चला जा सकता है दुबारा से उस चीज को थोड़ा पीसफुली मैं यह नहीं कहरें कि दोस्ती हो जाएगी आना जाना शुरू हो जाएगा लेकिन फिर भी एक जिसे कहते हैं ना कि वो जो ब्लेम गेम चल रहा था वो थोड़ी दिर के लिए रुकेगा आपको लगता है दिए ठीए BYह ख пошल अड़ा पूंझ ए बास्री से बात चल रही है बाची चल रहा तक तक सबसाब आप चल रही जब तक बात सुरी से बात चल रही है, बात चीछ चल रही है, ठीक है, जिस दिन नहीं चलेगी तो सुदर्सेंट चकरवाला ऑप्शन तो ही ना, दोनों अपने हाथ में, ये चाइना भी बले बात से समझ गया, दस महिने लगे जिस दिंपिंग और उनके चनरलों को समझने मे अगर ये पीस हो, अगर टेरिजम रुके, तो संभावन आई, मैं हिंदी में, इंग्लिश में बोलू तो ऑप्शन बन सकते हैं, बट अगर पीस नहीं होई, टेरिजम नहीं रुका तो ऑप्शन बनने का तो सवाल ही नहीं, मैं आर्जू जी, मैं पाकिस्तान का कोई कोई प अगर इन दो चीजों पर तीस साल पाकिस्तान करें, बैं छोड़ दो ये कश्मीर, ये लड़ाईया, जगड़ाया, डेवलमेंट, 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 आपकी आबादी है, बहुत जल्दी प्रोग्रस कर सकते हैं, और जो डेमोक्रासी है, उसको एक जा रहे हैं, महमदा जी जा रहे हैं, अपर हम क्या कर रहे हैं, ये हम लोगों को करें, बैं आप हमें वोड़ाई अपनी मात करें, बट फैसला कोन कर रहा है, लोग, जिस दिन ये परिस्क्रतिव आ जाए, चाहिए कोई आरभी वाले भी हैं, वो लड़े, एलेक्शन अगर लगो, अगर जिस दिन लोग वोट और ऑपिनर्स में मैंटर करेगा, और जब सर्फ डेवलमेंट की बात हो, अगर आपको हम से मुकाबला करना करें ऐभी करें, ला जो हुँदाiken करें, стро कि लेंडुस्टिट करें,। आप तो रापमा हूप हो हम हढ़ी इसका हभ तो यह जो भी आपने हमारे पांश मार दे तो यह ऐल्टिमेटली आदमी मरी रहा ना आप किसी के जाद जाती तो किसी का फाइदा को होता नहीं बट यह है कि अब हम क्या करें अगर आपका वो कश्मीर का जनून है वो खतमी नहीं होता देखिए सटकर साल से कश्मीर के लिए चार्जेंगे लड़गे, तीस साल से फॉक्सी गॉल लड़ रहे हैं, मैं क्याता हूँ, भई, कोई तो इनसे पूछे, आपको मिला क्या, अगर आपको कुछ मिल नी रहा, छोड़ दो भई इसको, आप मुझे बताइए, अभी प्रियर्टी वेक्सीन है, या मिजाइल है, क्य का रिजर्व आप नोट चापे जा रहे हो, जहीं, मैं इश्वर से यह मांगतों कि भी ऐसी जिंबाबे रही सिती ना हो जाए, अभी मैं अर्श करूँगा, यह जितने भी आपके आपके आर्मी के जनरल है, मिस्टर नियाजी है, वो इस पे कंसेंट्रेट करें मैडम, अभ अगर आप देखिया, अगर आप आप आर्मी का नहीं है, नेवी का नहीं है, तो भाई यह जंग की बाते क्यों, इससे मिलेगा क्या?